हेलो दोस्तों, एक बार दोबारा से आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल विवेक राणा स्टॉक्स पर दिल से। अगर आप चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, साथ में बेल को दबाना ना भूलना ताकि आप हमारे सभी के सभी नोटिफिकेशन रिसीव कर पाओ सबसे पहले। और साथ में आप हमें इंस्टाग्राम, ट्विटर में फॉलो कर सकते हो, उसके लिंक्स आपको नीचे मिल जाएंगे। तो दोस्तों, बहुत लोग मुझे बार बार क्वेश्चन करके पूछते रहते हैं, सर आपके पेड कोर्स आप कब लेके आ रहे हो? दोस्तों पेड कोर्स की कोई ज़रूरत नहीं है, आप सिर्फ इस वीडियो को शेयर कर दो फेसबुक, ट्विटर, टेलीग्राम, व्हाट्सएप में, जहां आप कर सकते हो, ठीक है। और मैं क्या करूंगा आपके लिए, बहुत सिंपल है भाई, जब आप शेयर कर दोगे तो we are stock करके मेरी आईडी है, ये इंस्टाग्राम की आईडी है या ट्विटर की आईडी है, विवेक राणा दो सौ नौ, आप मुझे वहाँ स्क्रीनशॉट शेयर कर देना, टैग कर देना। डेफिनेटली आपको जो क्लास का लिंक होगा, जो कल होने वाली है, परसों होने वाली है, उसका लिंक आपको मिल जाएगा और आप सीख सकोगे जो मुझे आता है, जो भी आता है, ठीक है। हर संडे ये क्लास होने वाली है, लास्ट संडे भी हमने क्लास रखी थी और इस संडे भी डेफिनेटली क्लास होगी, ठीक है भाई। तो चलिए कर दो शेयर अभी के अभी भाई, जल्दी कर दो। तो दोस्तों मुझे पता है आप लोग बहुत दिनों से Vikas Multicorp Ltd Share के बारे में जानना चाहते हो, राइट। आप जानना चाहते हो कि स्टॉक पे क्या करना है, ठीक है। आप जानना चाहते हो कि स्टॉक में हमको, हमको क्या होल्ड करना चाहिए, जब जानना चाहते हो कि स्टॉक में हमें क्या करंट मार्केट प्राइस में बाय करना चाहिए। दोस्तों देखिए, जैसा आपको पता है Vikas Multicorp Share के ऊपर मैं लगातार बहुत वीडियो बना चुका हूँ, ठीक है। और जो भी वीडियोस मैंने बनाए हैं स्टॉक उसी तरीके से काम कर रहा है, ठीक है। मैं गलत बोल रहा हूँ तो आप मुझे नीचे कमेंट करके बता सकते हो आप गलत बोल रहे हो, ठीक है। साढ़े छः रुपये के लेवल से लगातार बोला कि स्टॉक को बाय नहीं करना है, ठीक है। और आपको एक तरीका बताया था स्टॉक को बाय करने का, एक जब तक ये स्टॉक एक रेंज में ट्रेड नहीं करता है हम स्टॉक को बाय नहीं करेंगे। और मुझे खुद लगा कि स्टॉक अब बाय करने लायक है, इसलिए मैंने ये स्टॉक खुद बाय, बाय किया था और किया है, राइट। और मैंने आपको बहुत क्लियर वर्डों में कहा है कि दो रुपये अस्सी पैसे के नीचे जब स्टॉक जाएगा तो भाई आप स्टॉक से कल्टी मार लेना, अदरवाइज़ आप Vikas Multicorp Ltd Share में बहुत बुरी तरीके से फंस सकते हो। और दोस्तों बहुत सारे लोग ना सिर्फ वीडियो को ऊपर से देख के जाते, आधा अधूरा पूरा वीडियोस देख के नहीं जाते। तो भाई रिक्वेस्ट करूंगा, आपके पैसों का सवाल है भाई, ऐसे वीडियोस नहीं देखोगे पूरा तो कौन से वीडियोस देखोगे, राइट। और दोस्तों बात करता हूँ भाई, इस पर एक बन रहा है Double Bottom का Pattern, ठीक है। अभी बना नहीं है लेकिन मुझे हंड्रेड परसेंट श्योर हूँ या तो पक्का बनेगा या हमारा स्टॉप लॉस होगा। तो देख लिए भैया, आपको थोड़ा सा रिस्क तो लेना पड़ेगा, राइट। अगर रिस्क नहीं लोगे तो फिर क्या लोगे फिर भाई, है ना। तो भाई डेफिनेटली ये पैटर्न का फॉर्मेशन बनने, बनने वाला है और बन चुका है, ठीक है। मैं आपको तरीका बतलाऊंगा कि Double Bottom पहले होता क्या है, उसको कैसे हम प्रिडिक्ट कर सकते हैं कि ये बन चुका है, बनने वाला है। तो उसके लिए भैया Vikas Multicorp में जो भी ये चीज़ें होती है देख सकते हो, ये चीज़ें मैंने खींच रखी है आपके लिए ताकि आपको समझने में आसानी हो जाए। तो उसके लिए सबसे पहले भाई वीडियो को लाइक कर देना, और हाँ एक और बात, वीडियो को थोड़ा देख लेना और अगर पसंद आए ना Double Bottom का Pattern तो शेयर कर देना आगे, ठीक है भाई। तो लेके चलता हूँ चार्ट की तरफ।
सबसे पहले हम समझ लेते हैं कि डबल बॉटम चार्ट पैटर्न होता गया है, ठीक है। दोस्तों देख सकते हो इसमें आपको दिख रहा होगा बहुत क्लियर, स्टॉक पहले नीचे गिरा, ठीक है, फर्स्ट बॉटम लिया मतलब पहला सपोर्ट लिया, उसके बाद ऊपर गया, एक नेक लाइन बनाई मतलब एक रेजिस्टेंस बनाया, फिर दोबारा नीचे आया और सेम प्राइस के आसपास या उससे अठन्नी पैसे या एक रुपये ऊपर के आसपास सपोर्ट लेके ऊपर भाग गया, इसको बोलते हैं सेकंड बॉटम, ठीक है। उसको बाद ये स्टॉक ऊपर चले गया। तो आप इसमें ट्रेड कर सकते हो दो तरीके से, या तो भाई अगर आपको खेलना आता है, थोड़ा रिस्क लेना आता है, तो भाई जो रिस्क टेकिंग प्लेयर है वो यहाँ पर इसको बाय करके चल सकते हैं और मात्र अठन्नी पैसे का या अस्सी पैसे सत्तर पैसे के आसपास का स्टॉप लॉस होगा यहाँ पर, और यहाँ पर रिवॉर्ड बड़ा होगा। और दूसरे व्यक्ति क्या करेंगे, दूसरे व्यक्ति यहाँ एंट्री करेंगे, ठीक है, यहाँ ब्रेकआउट में, ठीक है, यहाँ पर आपका रिवॉर्ड छोटा होगा और रिस्क बड़ा हो सकता है। तो मर्जी आपकी, अब आपको क्या खेलना है, आपको इधर, आपको इधर बाय करना है या इधर बाय करना है, ये आप में छोड़ता हूँ, आपको जो करना आप कर सकते हो। तो आशा करता हूँ आपको डबल बॉटम का समझ आ गया होगा इसमें ट्रेडिंग और हम बाई कैसे कर सकते हैं। अब मैं लेके चलता हूँ Vikas Multicorp Share में, ये अप्लाई करते हैं और दिखाता हूँ कि क्या उसमें बन रहा है, क्या हो रहा है। तो मैं आपको दिखाता हूँ, पहले क्लीन चार्ट दिखाता हूँ। दोस्तों आप देख सकते हो, आपको याद होगा लास्ट वीडियो मैंने बहुत क्लियर वीडियो में कहा था, ये स्टॉक जब तक ये दो रुपये अस्सी पैसे के नीचे नहीं जाता है हम स्टॉक को सेल नहीं करेंगे, हम स्टॉक में बने रहेंगे किसी भी कंडीशन में, मार्केट आपकी जहाँ मर्जी चले जाए, राइट, आपको स्टॉक में बने रहना जब तक ये स्टॉक दो रुपये अस्सी पैसे के ऊपर ट्रेड कर रहा है, आप बने रहो। अगर दो रुपये अस्सी पैसे टूट जाता है और क्लोज कर देता है, ये स्टॉक एक रुपये आ सकता है, मैंने ये बोला था। तो भाई जब तक ये स्टॉक दो रुपये अस्सी पैसे के नीचे नहीं जाता है तो गलत, गलत फहमी मत पालो, ठीक है, गलत फहमी मत पालो, राइट। जब तक ऊपर है आप स्टॉक को होल्ड करेंगे, बाय करेंगे, जब तक ऊपर है। जब नीचे जाएगा तो हम सेल करेंगे, सेल मतलब बेच देंगे, जो भी है हमारे पास बेच के निकल जाएंगे। तो दोस्तों आप देख सकते हो स्टॉक आपका बहुत क्लियर आपको दिख रहा है कि ये बॉटम बना रहा है, बॉटम मतलब सपोर्ट ले रहा है। यहाँ सपोर्ट इसने कितने टाइम लिया आप खुद देख सकते हो, एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार, पाँच बार, छः बार, सात बार, ऑलमोस्ट सेवन टाइम्स पूरा एक हफ्ता तीन रुपये के प्राइस में स्टॉक घूम रहा है और ट्रेड कर रहा है, ठीक है। तो खुद समझिए, अगर कोई प्राइस एक रेंज में ट्रेड करता है तो या तो वो ब्रेक डाउन देता है या ब्रेकआउट देता है। तो अब आप खुद देख लीजिए आपको क्या करना है, ठीक है। मेरे हिसाब से ये ब्रेकअप ब्रेकआउट ही देगा, मतलब ऊपर की तरफ जाएगा। अगर ब्रेकडाउन देता भी है तो भाई छोटा सा स्टॉप लॉस है मात्र तीस चालीस पैसे का, ठीक है। रिस्क छोटा है, रिवॉर्ड बड़ा हो सकता है। रिवॉर्ड कितना है, ये चार रुपये का टारगेट, और चार रुपये के ऊपर अगर सस्टेन कर गया तो पाँच रुपये के टारगेट भी देखने को मिल सकते हैं, ठीक है। अब आपको दिखाता हूँ मैं, जो मैंने आपको पहले चार्ट दिखाया था, अब Vikas Multicorp में वो चीज़ दिखाता हूँ। तो दोस्तों आप देख सकते हो Vikas Multicorp का मैंने डेली चार्ट खोला हुआ है, राइट। आपको आसानी होगी समझने में। यहाँ से गिरा, ठीक है, पहला सपोर्ट लिया, पहला सपोर्ट ऊपर गया, रेजिस्टेंस लिया चार रुपये का, ठीक है, नीचे आया दोबारा से, ये सेकंड बॉटम बना रहा है अब दोबारा से, और ये डेफिनेटली मुझे लगता है ये ऐसे करके ऊपर जा सकता है, ठीक है। तो मैंने आपको भाई बहुत क्लियर पिक्चर बता दी है स्टॉक में। आप अगर चाहो तो यहाँ बाय कर सकते हो, चाहो तो यहाँ ब्रेकआउट में बाय कर सकते हो। जहाँ आप बाय करोगे, ठीक है, अगर नीचे बाय करते हो तो डेफिनेटली वहाँ पर आपका रिस्क ज़्यादा हो सकता है, लेकिन अगर ऊपर बाय करोगे तो वहाँ तो भाई तीन गुना रिस्क हो सकता है। तो आप देख लो आपको कहाँ रिस्क लेना है, ठीक है भाई। तो भाई मेरे हिसाब से डेफिनेटली ये बॉटम आउट हो चुका है और स्टॉक डेफिनेटली आपको, ठीक है, आप देख लो आपको क्या करना है, मैंने आपको अपनी कहानी बता दी है। और दूसरी चीज़ दोस्तों, अगर बात करता हूँ वॉल्यूम तो उसमें हो ही रहा है, बढ़ रहा है, साथ में इसमें डिलीवरी परसेंटेज वो भी लगातार बढ़ रहा है। रोज़ाना पचास परसेंट, साठ परसेंट, सत्तर परसेंट की क्वांटिटी लोग घर लेके जा रहे हैं। वो आपको एक बार गो थ्रू करवा देता हूँ कि आपको थोड़ा आसानी होगी कि आपको स्टॉक को इन्वेस्टमेंट करना है नहीं करना है, ठीक है। तो एक बार वो भी चेकआउट कर लो। तो दोस्तों आप देख सकते हो एनएससी का डेटा खोला हुआ मैंने Vikas Multicorp Share का, ठीक है। इसमें देखेंगे कि भैया कितने लोग इसको घर लेके गए और कितने लोग उन्होंने मात्र इसमें ट्रेडिंग करी है। तो दोस्तों देख सकते हो Vikas Multicorp Share का मैंने डेटा खोल रखा है एनएससी में, एक अप्रैल का डेटा है। जब मंडे को मार्केट खुलेगी डेफिनेटली मार्केट जो मंडे को वो प्लस की तरफ ही रहने वाली है। बहुत लोग बोलते हैं सर ये मार्केट ऊपर नीचे होती रहती है, कैसे पता करें। दोस्तों मैंने आपको बहुत सिंपल तरीका बता रखा है निफ्टी में, आप सिंपल 83 का मूविंग एवरेज अप्लाई करो, आपको कुछ और करने की आवश्यकता नहीं है। अगर आपने वो मूविंग एवरेज अप्लाई कर लिया निफ्टी में, आपको और कुछ देखने की जरूरत नहीं है, मार्केट की मूवमेंट पकड़ने की जरूरत नहीं है, उसको अप्लाई कर लो, मार्केट की मूवमेंट आपको एक दिन पहले क्या दस दिन पहले पता चल जाएगी, ठीक है। अगर आप चाहते हो उसके ऊपर वीडियो बनाओ तो नीचे कमेंट कर सकते हो, वैसे मैंने बना रखा है, ऊपर आई बटन में आपको उसका लिंक दे दूंगा, देख लेना, या नीचे मिल जाएगा आपको, ठीक है। दोस्तों आप बात करते हैं वापस Vikas Multicorp Share की डिलीवरी परसेंटेज की। दोस्तों आप देख सकते हो ऑलमोस्ट उन्नीस लाख क्वांटिटी ट्रेड हुई थी, उसमें दस लाख पचहत्तर हज़ार क्वांटिटी लोग घर ले गए, दस लाख पचहत्तर हज़ार, ठीक है। ऑलमोस्ट फिफ्टी फाइव परसेंट के आसपास का रेशो निकल के आता है डिलीवरी परसेंटेज का। और दोस्तों लगातार सात दिन से यही गेम चल रहा है, डिलीवरी परसेंटेज लगातार बढ़ने में लगा है, राइट। और इसके बेसिस में मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप इसके बेसिस में स्टॉक को बाय कर लो, नहीं। देखो इसमें दो चीज़ें होती है, एक होता है वॉल्यूम प्लस डिलीवरी परसेंटेज, ठीक है। अगर वॉल्यूम बढ़ रहा है और डिलीवरी परसेंटेज भी बढ़ रहा है तो डेफिनेटली स्टॉक को रडार में रख सकते हो, ठीक है। तो भाई ये दोनों चीज़ें एक साथ चल रही है, मुझे लगता है ये स्टॉक यहाँ से बॉटम आउट होने की पोजीशन में है, ठीक है। अगर बॉटम आउट नहीं भी होता है दोस्तों तो आपका खोने के लिए कुछ भी नहीं है, मात्र दो रुपये अस्सी पैसे का स्टॉप लॉस है, ठीक है। और आपको पता है दो रुपये अस्सी पैसे जैसे आएगा आपको स्टॉक से एग्जिट करना है किसी भी हालत में, ठीक है। अब आप बोलोगे सर मैंने तो स्टॉक को चार रुपये के लेवल से बाई किया, पाँच रुपये के लेवल से बाई किया, क्या करूँ? तो दोस्तों उसके लिए सिंपल उपाय है भाई, थोड़ा बहुत क्वांटिटी तीन रुपये दस पैसे के आसपास बाय कर लो, ठीक है। और हो सके तो भाई एक बार कल्टी मार लेना, लेकिन भाई प्लीज़ आप अपनी खुद की रिसर्च और अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से सलाह ले लेना बिफोर टेकिंग एनी ट्रेड या इन्वेस्टमेंट, ठीक है भाई। तो भाई अगर वीडियो पसंद आया तो यहीं समाप्त करता हूँ। आशा करता हूँ आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा कि Double Bottom में कैसे ट्रेड किया जाता है, ठीक है, क्या टारगेट होते हैं, क्या स्टॉप लॉस होते हैं। और अच्छा लगा तो शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ, फैला दो वीडियो को, ठीक है। और अगर आप क्लास में पार्टिसिपेट करना चाहते हो कल की क्लास में, तो आपको क्या करना है, सिंपल इस वीडियो को शेयर करना, मेरी इंस्टाग्राम आईडी है we are stocks करके, वहाँ मुझे आपको टैग करना है स्क्रीनशॉट, बस इतना काम कर दो, बाकी तुम्हारा भाई देख लेगा। तो चलो बाय बाय, गुड नाइट, और मिलता हूँ आपको अगले वीडियो में। चलो बाय।